2014 में हमारे आपके सब के प्यारे श्री नरंद्र यहां का जो लोकल लोग है अपना जमीन नहीं बेश रहा था जिसके बज़े से यह क्या आप लोग जानते हैं मैघाले में कितना सब्सक्राइब ट्रेन इस्टिशन है इसको मालूम है मुझे मालूम है मैघाले में सिप एक ही सब्सक्राइब ट्रेन इस्टिशन के रोट में हैं आप लोग देखिए रस्ता कितना क्लीन है और चाड़ो और हरी अली हरी और एक बात बोलू गाइस आप लोग देखिए रोट में एक भी पत्ता गिरा हुआ नहीं है मतलब क्या बलू गारों लोग को सेलूट करती हो यह इतना क्लीन करके रखता है मतलब यह लोग से हम लोग को भी थोड़ा बहुत सीखना चाहिए क्लीन रखना कितना जुरूरी है दो के ड्यक्ता हुआ है। डेनली हमलों के वान टेंञी टेन इस्टीशन में पोछच चुके है जिसका नाम है मैंडि पाथा टेन इस्टीशन आप लोग देख सकते हैं यह मंणिवार्जा राज्य का पहला ट्रेन स्टीशन है तो छली अंदरी कि देखते हैं कैसा है। आप लोक इस्टेशन का जो कॉ्मपौंड है आपलोग देख सकते हैं बहुत ही जागा बढ़ा है और इतना प्लीन है मतलब इतना सापसुदरा concerned तरह मतलब आप लोग देख सेक्ते हैं यह जो हरा हरा आप लोग को पेर दिखाई दे रहा है यह एक्चुली Après स्ट्री है और आप लोग देखिए रस्टे में एक भी पत्ता गिरा हुआ आप को नहीं मिलेगा इतना क्लीन करके रखा हुआ है अगारों लोग अपना घर जैसे क्लीन करके रखता है वैसे ही मेगाले मेज इस्टेशन बना हुआ है यह भी कितना क्लीन है यह लोग से मतलब हम लोग को भी सीखना सही है मतलब क्लीन रखना कितना जोरूरी है सांधेहे बोलके यहां पे थोड़ा बहुत भीर है क्यूंकि सांधे के दिन में लड़का-लड़की यहां पे घुमने आते हैं अच्छली क्यों नहीं आएगा कि जगह है इतना क्लीन है और इतना मतलब पीसफुल है अपना माइन को रिफ्रेस्ट करने के लिए यहाँ पर आते हैं अगर आप लोग भी आपना माइन को रिफ्रेस्ट करना चाहते हैं तो जरूर यह वला इस्टेशन एक बर आपके अच्छली हिले स्टेशन का एकमत्र ट्रेन स्टेशन है जिसका नाम है मेंदीपथा ट्रेन स्टेशन यह मेंघाले का एकमत्र रेलियो स्टेशन है पर ट्रेन स्टेशन में एक ही ट्रेन चलता है जो मतलब पेसंजर ट्रेन है और यह मतलब मेंदीपथर से गुहाटी तक ही जाता है इससे आगे नहीं जाता है इस train station को integration मतलब 30 November 2014 में हमारे आपके सब के प्यारे स्री नरंद्र मोधी जी ने किया था 1992 में इस रेल station बनाने के लिए सेंस्वन हुआ था लेकिन यहां का जो लोकल लोग है अपना जमीन नहीं बेश रहा था जिसके बज़े से ये काम अटका हुआ था उसके बाद 2007 में जब generation sense हुआ तब लोगों को लगा जगा थो थोड़ा बहुत देफलोप होना चाहिए तो लोगों ने अपना जमीन रेलिवे को बेखना शुरू कर दिया उसके बाद 2007 से इसका काम शुरू हुआ और 2014 में एंट हुआ और 30 November 2014 में इसका इनेगरेशन का काम कम्पीट हो गया था तो गाइस कैसे लगे आप लोगों को यह सोटी से जान करें कॉमेंट करके जोरू बताइएगा ठेंक यूपर वासिंग मिलते हैं नेक्स ब्लॉक में तब तक के लिए गुडबाइ टेक के और बाबाई